हमारा डे टू डे रूटीन 24 घंटे का होता है, जिसमें लगभग 12 घंटे का दिन और 12 घंटे की रात होती है और हमें इसी रूटीन की आदत होती है। लेकिन दुनिया भर में कुछ ऐसी भी जगहें हैं जहां सूरज डूबता ही नहीं। Number one, Norway. Arctic circle में स्थित नॉर्वे को land of the midnight sun भी कहा जाता है। इस जगह पर मई से जुलाई के अंत तक लगभग छिहत्तर दिनों की अवधि के लिए सूरज कभी डूबता ही नहीं। दिन में करीब 20 घंटे तेज धूप पड़ती है। नॉर्वे के स्वालबार्ड में, जो यूरोप का सबसे उत्तर में बसा हुआ क्षेत्र है, यहाँ सूरज 10 अप्रैल से 23 अगस्त तक लगातार चमकता है। इन दिनों आप यहाँ घूमने के लिए जा सकते हैं और 24 घंटे के दिन का आनंद ले सकते हैं। Number two, Iceland. Iceland Great Britain के बाद यूरोप का सबसे बड़ा द्वीप है। ये एक सुंदर देश है। आइसलैंड में 10 मई से जुलाई तक हर पल सूरज देखने मिलता है। यहाँ हर समय सूरज क्षितिज से ऊपर रहता है। सुंदर आसमानी नज़ारों के अलावा ये देश hiking, wild life sanctuaries, whales, cycling और नेशनल पार्क्स के लिए भी जाना जाता है। इस देश की खूबसूरती आपको प्रफुल्लित कर देगी। नंबर थ्री, कनाडा। उत्तर अमेरिका महाद्वीप में स्थित कनाडा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है। कनाडा के कई हिस्से पूरे साल बर्फ से ढके रहते हैं। कनाडा के उत्तर पश्चिमी इलाकों में, खास करके इनुविक में, गर्मियों में सूरज लगभग 50 दिनों तक चमकता है। कनाडा पर्वतारोहण, hot springs, suspension bridge walk, aurora देखना और अपने ऐतिहासिक स्मारकों के लिए सारी दुनिया में लोकप्रिय है। Number four, Alaska. Alaska United States of America का एक अविभाजित हिस्सा है, लेकिन ये अमेरिकी सरहद से बहुत दूर है। ये कनाडा और रशिया के बीच स्थित है। अलास्का में मई के अंत से जुलाई के अंत तक सूर्य अस्त ही नहीं होता। अलास्का में लगभग बारह हजार नदियां और तीन लाख से भी ज़्यादा तालाब है। बर्फीला इलाका होने के बावजूद यहाँ कई ज्वालामुखी मौजूद है। अलास्का अपनी वाइल्ड लाइफ और नेचुरल ब्यूटी के लिए जाना जाता है। नंबर फाइव, स्वीडन। यूरोप में स्थित स्वीडन देश में भी आप Midnight Sun देख सकते हैं। आमतौर पर गर्मी के दिनों में स्वीडिश लैपलैंड में आप ये नज़ारा देख सकते हैं। मई के अंत और जुलाई के बीच ये एक खास आकर्षण होता है। 24 घंटे के दिन के कारण यहाँ के लोगों को सोने में बहुत समस्या होती है। Midnight Sun को देखने के लिए केबनेकाइस और एबिस्को सबसे अच्छी जगह है। Number six, Finland. यूरोप में स्थित हजारों झीलों और द्वीपों की भूमि है फिनलैंड। फिनलैंड के अधिकांश हिस्से में गर्मियों के दौरान तिहत्तर दिनों तक सूरज देखने को मिलता है। उत्तरी फिनलैंड में रहने वाले लोगों के लिए मई से अगस्त तक सूरज बिल्कुल भी नहीं डूबता, जबकि दक्षिण में जून और जुलाई के दौरान सूरज लगभग चौबीसों घंटे दिखाई देता है।
आप यहाँ कांच के इग्लू में रहने का आनंद ले सकते हैं। शरद ऋतु के महीने में पतझड़ के पत्ते और आसमान में रंग बिरंगी नज़ारे मन मोह लेते हैं। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।